तो आज के इस वीडियो के नदर हम सीखने वाले हैं किस तरह से हम ब्लॉक कर सकते हैं बैक लिंक्स को तो यह कोशन मुझसे एक सब्सक्राइबर ने पूछा उसने कहा कि अगर मैं कोई फेक ब्लॉग क्रिएट करूँ और उस ब्लॉग की मदद से मैं अपनी वेबसाइट को ज कोई जानबूच के भी आपको बैक लिंक्स दे सकता है इस तरह की फेक बैक लिंक्स हो सकता है कि जो इंसान आपको बैक लिंक्स दे रहा हो उसका जो कंटेंट है बिल्कुल भी मैच नहीं करता है आपकी वेबसाइट के साथ और हो सकता है कि उसका जो कंटेंट है sexual content है और वो जान बूज के आपको fake backlinks दे रहा है ताकि आपकी website की SEO ना हो पाए तो basically वो इनसान आपको रोकने की कोशिश कर रहा है SEO होने से तो इस तरह की backlinks को आप किस तरह से ignore कर सकते हो किस तरह से आप Google को बता सकते हो कि यह जो backlink मुझे मिल रही है इस website की तरफ से यह बिलकुल fake है और मुझे यह backlinks नहीं चाहिए तो वही चीज हम सिखेंगे आज की इस वीडियो के अंदर और यह चीज बहुत जादा जरूरी है हो सकते है कि कोई जान बूज के सच में आपको fake backlinks बना के दे रहा हो और इससे आपकी SEO में बहुत जादा फर्क पड़ता है इस चीज से तो यह चीज जरूरी है कि आप अपनी website को अच्छी backlinks प्रवाइड करवाएं ना कि बुरी backlinks बुरी backlinks अगर प्रवाइड करवाओगे तो Google को लगेगा कि जो backlink आपको मिल रही है फॉर एक्जांपल स्पोस्ट कीजिए सेक्शुल वेबसाइट से आपको जो है backlink मिल रही है किसी पॉर्ण वेबसाइट से तो Google समझेगा यह चीज की जो आपका content है वो भी पॉर्ण से related है ठीक है तो उस case में जो है आपको problem आ सकती है तो यही चीज हम solve करेंगे आज कि किस तरह से हमें ब्लॉक करना है इन गंदी backlink को तो चली start करते हैं सीख्या तो सबसे पहले blogger की account में sign up कर लो अगर wordpress में आपका account है तो भी कोई problem निया कोई आपको खोलना गया है आपको google webmaster खोलना है तो google webmaster खोल लो सबसे बहला काम यह है और यहां पर internet हमेशा नहीं चलता है जब मैं वीडियो बनाता हूँ ठीक है तो यहां पर हमने खोल लिया इसको उसके बाद हम अपनी website को चूज करेंगे जो भी website है आपकी जिसके लिए आप यह चीज करना चाते है उस website को open कर लो ठीक है और उसके बाद हम जाएंगे search traffic में और फिर जाएंगे हम links to your site लिंक्स to your site में जाएंगे यहां पर जितनी भी backlinks आपकी site को दी गई है वो सारी की सारी आपको यहां पर मिल जाएंगी ठीक है और हमें लिगिंग बहुत सारी extra extra backlinks भी ढूणनी है तो इसके लिए आप online tools का यूज कर सकते हैं for example Google में जाओ और वहां पर लिखो check backlinks सिर्फ check backlinks तो बहुत सारी इस तरह की website आजाएंगी जो की check करके दे देंगे आपको backlinks ठीक है तो यहां पर हमें सिर्फ अपनी website का URL पेस्ट करना है तो URL कॉपी कर लो अपनी website का और यहां पर पेस्ट कर लो और फिर check backlinks पे क्लिक करो अब जो है backlinks यह चेक करेगा किनी-किनी backlinks है कौन-कौन सी website से basically में बैक लिंक मिल रही है तो वो सारी की सारी details यहां पर आगई अब हम suppose करो सिर्फ suppose करो हमें यह वाली website को इस website का जो जो भी backlink हमें मिल रहा है इस वाली website से वो हमें delete करना है तो यह चीज़ हम कैसे करेंगे basically इस website को हमें block कराना है ताकि Google जो है कभी भी इस की यह जितनी भी backlinks हमें यह website दे तो वह हमें कभी allow ना हो तो यह चीज़ हम block कैसे कर सकते हैं बहुत easy है Google में जाओ और यहां पे लिखो block backlink in webmaster ठीक है block backlink in webmaster और यह जो पहला article है यह आजाएगा आपके पास इसकोपन कर लो पहला article आ गया scroll down करो और यहां पर आजाएगा आपके पास एक option जो की है यह tool का link ठीक है इसकी description में link दे दूगा मैं इस चीज़ की तो इस पे ख्लिक कर लो और यह google webmaster का ही part है तो attention के बात नहीं है और make sure कि आप login हो google में अपना आपका जो google का account है login होना चाहिए फिलाल और इसके बाद यहां पर आपको ज्यादर कुछ नहीं करना है जो भी website साथ की webmaster के साथ attach होंगी उन सभी websites की option यहां पर आपको आपको आजाएगी बस आपको उ जिर्फ एक website मेंने attach की है तो मैंने उसी को choose कर लिया और उसके बाद इस पे click कर लूँगा ठीक है कर लिया और उसके बाद यहां पर आपको एक option मिलेगी डासवो डासवो लिंक्स डिसावो लिंक्स जो भी है जो भी बोलते हैं इसको ठीक है इस पे click करना है आपको और यहां पर आपको एक text file upload करनी पड़ेगी ठीक है तो एक text file create करते हैं तो notepad open करूंगा अब इस notepad में basically हमें करना क्या है जिदनी भी urls है जो आपको block कराने हैं उनको copy कर लो और यहां पर paste कर लो for example मुझे यहां से जो है for example यह वाली जो website है ठीक है इससे मुझे backlink नहीं चाहिए इस case article से तो मैं इसका url copy कर लोंगा copy किया and notepad में जाओंगा और वहां पे इसको paste कर दूंगा आप चाहिए तो multiple multiple क्या दे सकते हो url दे सकते हो आपकी मर्जी है ठीक है या फिर आप अगर आपको इस article से अगर आपको नहीं चाहिए backlink तो आप इस article को पूरा url डालो अगर आपको इस website से ही पूर कभी नहीं डाल दो और काम हो जाएगा ठीक है तो इतनी सी चीज करने है अगर आपको multiple websites के लिए ब्लॉक करवाना है ठीक है तो कुछ नहीं है बस copy copy करो उन website को और इस तरह से paste कर दो बाकी कोई problem नहीं आएगा आपको ठीक है तो इतना सा काम है और उसके बाद simply इस file को save कर लो desktop में कही पर ब्ला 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 नाम दे दिया मैंने इसका और as a text file इसको save करो और save कर लिया and that's it and वापीस से उस page में जाओ जो हमने पहले open किया था and that's wow links ठीक है और choose करनी अब हमें file text वाली file जो अभी हमने create की तो यह रही वह blah blah dot text open कर लिया इसको यहाँ पे and submit कर लिया and submit करने के बाद इस पे हम done कर लेंगे तो यहाँ पर आपको जो है यह timing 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 दे देगा कि कब जैसे आपने upload किया ब्ला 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 इसको और फिर done कर लो और done आपका काम खतम यह थोड़ा सा time लेगी यह चीज हो सकता है कि 48 hours ले या फिर 24 hours लेकिन आपका काम हो गया तो इस तरह से आप bad block link bad links को bad links को block कर सकते हो बहुत easy था thank you so much for watching this video please like share and subscribe कोई question हो तो comment section में पूल सकते हो bye bye take care bye bye हुआ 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 है